हाय, स्वागत है आपका आपके चैनल civil academy में। आज हम सेट थ्री लगाएंगे। इस सेट में हम वही क्वेश्चन को लगाते हैं जो ठीक अलग-अलग पेपरों में ठीक सबसे ज़्यादा बार पूछे गए हों। चलिए अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लेंगे। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पूछ रहा है आपसे कि in which soil structure are the particle arrange more या less parallel to each other. पूछ रहा है इसमें कि सॉइल का वह कौन सा स्ट्रक्चर है जिसमें पार्टिकल का जो अरेंज होता है वो पैरेलल होता है। ठीक, कौन सा स्ट्रक्चर है, तो मेरा कौन सा स्ट्रक्चर है वो मेरा वो मेरा है डिस्पर्स्ड स्ट्रक्चर। इस स्ट्रक्चर में क्या होता है, इसमें सॉइल का जो ओरिएंटेशन होता है वो मेरा जो सॉइल का ओरिएंटेशन होता है इसमें कैसा होता है, फेस टू फेस होता है। ये फेस टू फेस होता है क्या, जैसे मान लीजिए कोई भी सॉइल पार्टिकल है, ठीक, ये हो गया मेरा इंड पोर्शन, ये हो गया मेरा पूरा फेस, ठीक, तो इंड पे हमेशा पॉजिटिव चार्ज और फेस पे हमेशा निगेटिव चार्ज। ठीक, तो इस सॉइल यानी कि डिस्पर्स सॉइल की बात कर रहे हैं, डिस्पर्स स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, इसमें जो सॉइल का ओरिएंटेशन होता है वो फेस टू फेस होता है, यानी एक फेस जो है दूसरे फेस से जुड़ जाए। देखिए एक फेस जो है दूसरे फेस से क्या हुआ है, जुड़ गया। फिर यहाँ पे क्या होगा, दूसरा फेस जो है फिर ऐसे ऐसे जोड़ते हुए क्या होगा, सॉइल का ओरिएंटेशन हो जाएगा। ठीक, और इसमें इंड टू इंड भी होता है, जैसे ये वाला इंड पोर्शन दूसरे पार्टिकल के इंड वाले से क्या होगा, जुड़ जाएगा। ठीक, ऐसे जुड़ जाएगा। ठीक, तो ये हो गया मेरा क्या, इंड टू इंड या फेस टू फेस क्या होता है, इसका ओरिएंटेशन होता है। किस वाले में, डिस्पर्स्ड वाले में। अगर हम बात करें फ्लॉकुलेंट स्ट्रक्चर की, तो इस स्ट्रक्चर में क्या होता है, इसमें सॉइल का ओरिएंटेशन जो होता है वो इंड टू फेस होता है। जैसे एक सॉइल पार्टिकल हो गया, ठीक, इंड में पॉजिटिव चार्ज, अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, इंड टू फेस होगा, यानी कि इसका इंड किसी दूसरे सॉइल का पार्टिकल का फेस से क्या होगा, देखिए ये फेस वाला पोर्शन हो गया, इसी फेस से क्या हुआ, फेस में होता है निगेटिव चार्ज, ठीक, इसी से क्या होगा, वो ओरिएंटेशन करेगा फ्लॉकुलेंट वाले में। ठीक, ऐसे ठीक अलग अलग पार्टिकल से क्या होगा, सॉइल का ओरिएंटेशन होगा। तो इसमें क्या होता है, इस वाले में यानी कि फ्लॉकुलेंट सॉइल में मेरा वाइड जो है, ठीक, वाइड का मान जो है ज़्यादा होता है, याद रखेंगे। चलिए इस ऑप्शन का जो करेक्ट आंसर है dispersed soil, sorry dispersed structure. Next question पे आते हैं। पूछ रहा है एक clay has unconfined compressive strength of 200 kilo newton, ठीक, square metre in undisturbed state. फिर the the clay was then remoulded and unconfined compressive strength was found 60 kilo newton square metre. तो पूछ रहा है आपसे सेंसिटिविटी कितना होगा। सेंसिटिविटी इक्वल टू हम जानते हैं, ठीक, कि unconfined unconfined compressive strength of undisturbed soil, यानी कि unconfined strength of undisturbed soil, undisturbed by unconfined compressive strength of disturb soil. इसी डिस्टर्ब सॉइल को रिमोल्डेड सॉइल भी बोल सकते हैं, ठीक। तो इसी में वैल्यू पुट कर दें, यहाँ पे अनडिस्ट अनडिस्टर्ब सॉइल का जो वैल्यू दिया है कितना दिया है 200, और रिमोल्डेड सॉइल, रिमोल्डेड जो मेरा सॉइल है उसका जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ दिया है वो दिया है 60। तो रखते हैं यहाँ पे sensitivity equal to undisturb, undisturb का हो गया 200 डिवाइडेड बाई डिस्टर्ब सॉइल का कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 60। इसको जब सॉल्व करेंगे तो नियर अबाउट तीन, तीन दशमलव तीन तीन, ठीक, यही आएगा, ठीक। तो मेरा सेंसिटिविटी कितनी आ गई तीन दशमलव तीन तीन, इसीलिए करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी, ठीक। सेंसिटिविटी इक्वल टू क्या होता है, अनडिस्टर्ब सॉइल की स्ट्रेंथ डिवाइडेड बाई, ठीक, डिस्टर्ब सॉइल की स्ट्रेंथ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूछ रहा है यहाँ पे water content of soil can be accurately determine. Water content ही कौन सा वो मेथड है जो एक्यूरेट एक्यूरेट है, ठीक। तो मेरा ओवन ड्राई मेथड है। ओवन ड्राई मेथड में क्या होता है, एक्यूरेट मेथड है। पूछ देगा कभी भी टेम्परेचर जो रखते हैं हम 105 से, ठीक, प्लस माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस और 24 आवर के लिए रखा जाता है ओवन में। अब पूछ देता है कभी कभी आपसे कि जो मेरा एक आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि सैंड बाथ मेथड मेरा जो है, मैं ये मेथड मेरा कैसा मेथड है, फील्ड मेथड है या लैब मेथड। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है आपसे कि the bulk density of material depend upon. पूछा बल्क जो डेंसिटी होता है मटेरियल का वो किस पे किस पे डिपेंड करता है। तो बल्क डेंसिटी हम जानते हैं gamma B equal to G, ठीक, G one plus S into E gamma W by one plus E. तो अब देख लीजिए किस पे किस पे डिपेंड है, वाइड रेशियो पे, हाँ वाइड रेशियो पे डिपेंड है, मॉइस्चर कंटेंट पे। तो मॉइस्चर कंटेंट जब आप एक फार्मूला जानते हैं, ठीक, ये वाला S into E equal to W into G, जब इसके जगह पे आप ये रखेंगे, ठीक, तो यहाँ पे क्या वाटर कंटेंट भी ये डिपेंड करता है, ठीक। नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं, पूछा है पोरोसिटी, पोरोसिटी करेगा क्योंकि वाइड रेशियो वाइड रेशियो जो है पोरोसिटी के रिलेशन होता है, void ratio equal to N बटा वन माइनस एन, ठीक, इसीलिए मेरा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। जो मेरा बल्क डेंसिटी है ये void ratio, moisture content and porosity सब पे डिपेंड करता है, ठीक, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछ रहा है एक cohesive soil yield a maximum dry density of 18 kilo newton metre square sorry metre cube during a standard protractor compaction test if the specific gravity of दो दशमलव सिक्स फाइव। तो पूछ रहा है आपसे वाइड रेशियो कितना होगा। तो वाइड रेशियो पूछ रहा है, यहाँ पे आपको दिया है ड्राई डेंसिटी, तो ड्राई डेंसिटी यानी कि गामा डी इक्वल टू, ठीक, G gamma W divided by one plus E, ठीक, ये ड्राई डेंसिटी का फार्मूला होता है, ठीक। तो यहाँ पे आपको ये दे दिया है, ठीक, जी आपको दे दिया है, गामा डब्लू आप जानते हैं, तो यहाँ से ई फाइंड करना आता है, फाइंड करेंगे, चलते हैं गामा डी का वैल्यू रखते हैं 18 किलो न्यूटन प्रति metre cube equal to G, G कितना है दो दशमलव छः पाँच into gamma W, gamma W जो है, ठीक, इन यूनिट के अकॉर्डिंग रखा जाता है, किलो न्यूटन प्रति मीटर क्यूब है तो दस हो जाएगा बटा वन प्लस ई, ठीक। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा मेरा one plus E equal to दो दशमलव छः पाँच इंटू दस बटा अट्ठारह, ठीक। जब इसको हम सॉल्व करेंगे यहाँ से तो ई का वैल्यू, ठीक, जब सॉल्व करेंगे नियर अबाउट तो ई का वैल्यू कितना आ जाएगा, अट्ठारह, ठीक, तो देख लेंगे ई का वैल्यू कितना आएगा, ठीक, जो आएगा, ठीक, वो करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ से, ये शुरू में पूछा गया है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ए सॉइल है लिक्विड लिमिट बत्तीस, प्लास्टिक लिमिट दिया अट्ठारह, श्रिंकेज लिमिट दिया है आठ और नेचुरल मॉइस्चर कंटेंट दिया बाईस परसेंट दिया है। तो पूछा लिक्विडिटी इंडेक्स क्या होगा, तो लिक्विडिटी इंडेक्स, लिक्विडिटी इंडेक्स जो होगा, ठीक, वो मेरा होता है क्या, लिक्विडिटी इंडेक्स यानी कि I L equal to क्या होता है, वो होता है मेरा liquidity index natural water content minus, ठीक, प्लास्टिक लिमिट बटा, ठीक, प्लास्टिक इंडेक्स, यही तो होता है। अब प्लास्टिक इंडेक्स इक्वल टू क्या होता है, W L minus W P, ठीक। जब यहाँ पे डब्ल्यू एल का वैल्यू रखेंगे, डब्ल्यू एल इक्वल टू कितना दिया, लिक्विड लिमिट मेरा बत्तीस दिया है, बत्तीस माइनस डब्ल्यू पी कितना आया अट्ठारह, ठीक, डब्ल्यू पी कितना दिया है अट्ठारह। जब सॉल्व करेंगे हाँ, चौदह आएगा यहाँ से, ठीक। यहाँ पे नेचुरल वाटर कंटेंट आपको दिया है बाईस परसेंट, तो बाईस माइनस डब्ल्यू पी यानी कि अट्ठारह, ठीक, बटा चौदह। जब इसको सॉल्व करेंगे तो मेरा आएगा दशमलव दो आठ पाँच के आसपास, ठीक, यही करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अभी प्लास्टिक इंडेक्स दिखाएं, चौदह आया है, देखिए प्लास्टिक इंडेक्स भी आपसे पूछा है तो चौदह आया है, ठीक, वैसे भी देख लेंगे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पूछ रहे हैं आपसे यहाँ पे कि the consistency index of natural soil is zero, तो आपसे पूछ रहा है सॉइल का हमारा जो है किसमें होगा, ठीक। तो आते हैं कंसिस्टेंसी इंडेक्स यानी कि आई सी इक्वल टू क्या होता है, वो होता है liquid limit minus natural water content बटा I P, ठीक। बोल रहा है कि आई सी इक्वल टू अगर जीरो हो जाए, ठीक, जब जीरो हो जाएगा तो जीरो में जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो बचेगा क्या, डब्लू एल माइनस डब्लू। इसको जब सॉल्व करेंगे तो नेचुरल वाटर कंटेंट किसके बराबर हो जाएगा, हो जाएगा मेरा लिक्विड लिमिट के बराबर। तो मेरा नेचुरल वाटर कंटेंट जो है, ठीक, किसके इक्वल हो जा रहा है, वो हो जा रहा है लिक्विड लिमिट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ठीक। जब मेरा आई सी जीरो हो जाएगा तो मेरा नेचुरल वाटर कंटेंट जो होगा वो लिक्विड लिमिट के बराबर होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि soil which deposit in sea water, sea water की वजह से जो सॉइल का डिपोजिशन होता है, कौन सी सॉइल है, वो मेरी मरीन सॉइल है। मरीन सॉइल जो है ये सी के, सी वाटर के डिपोजिशन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे which of the following is property of black cotton soil, black cotton soil क्या प्रॉपर्टी होती है, इसमें यह क्ले का प्रकार, इसमें जो क्ले पाया जाता है क्ले मिनरल, वो मोनोलाइट, ठीक, याद रखेंगे, उसकी प्रॉपर्टी होती है, उसमें पानी डालने पे वो क्या होता है, उसकी वॉल्यूम इंक्रीज कर जाती है, और पानी जैसे निकलेगा तो उसकी वॉल्यूम डिक्रीज हो जाती है, यानी कि वो ज़्यादा क्या है, <clears throat> ज़्यादा स्वेलिंग करता है, फूलता है, किस कंडीशन में, वेट कंडीशन में, और ड्राई कंडीशन में क्या हो जाएगा, वो श्रिंक कर जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है इसका। नहीं, ब्लैक कॉटन सॉइल की प्रॉपर्टी होती है कि वो ज़्यादा पानी पे फूलता है और पानी जैसे ही कम होगा उसका तो श्रिंक कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहे हैं आपसे कि the water content of soil which represent the boundary between plastic state and liquid state. तो यहाँ पे देखते हैं हम, ठीक, इस लिमिट को बोला गया है श्रिंकिंग लिमिट, इस बोला गया प्लास्टिक लिमिट, ठीक, इस लिमिट को बोला गया है लिक्विड लिमिट। इस स्टेट को बोला गया सॉलिड, इसको स्टेट को बोला गया सेमी सॉलिड, इसको बोला गया है प्लास्टिक स्टेट, ठीक, इसको बोला गया है लिक्विड स्टेट। तो पूछ रहे हैं आपसे क्वेश्चन में लिक्विड स्टेट और प्लास्टिक स्टेज के बीच की जो लिमिट है उसको क्या बोलेंगे, तो प्लास्टिक स्टेज यहाँ पे आया और लिक्विड स्टेट यहाँ पे आया, इन दोनों के बीच की जो ये लिमिट है उसे बोलेंगे लिक्विड लिमिट, यानी कि liquid limit option number A correct है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पूछ रहे हैं आपसे कि ड्राई, एक ड्राई सॉइल है उसका स्पेसिफिक मास दिया है एक दशमलव तीन पाँच, ठीक, तो ग्रेविटी दिया है उसका, ग्रेविटी ऑफ सॉलिड दिया दो दशमलव सात, तो आपसे वाइड रेशियो पूछ रहा है, वाइड रेशियो कितना होगा। जैसे हम जानते हैं, ठीक, gamma D equal to G gamma W by one plus E, ठीक। अब यहाँ पे गामा डब्लू को क्या करेंगे, इधर ला देंगे इसके नीचे, तो हो जाएगा मेरा क्या, gamma D by gamma W बटा जी बटा वन प्लस ई। अब यहाँ पे gamma D by gamma W, gamma D by gamma W हम स्पेसिफिक मास, स्पेसिफिक मास बोलते हैं, ठीक है। तो gamma D by gamma W की स्पेसिफिक मास बोलते हैं, तो स्पेसिफिक मास आपको दे दिया है कितना, एक दशमलव तीन पाँच, तो रखते हैं इसको सॉल्व करते हैं, ठीक, एक दशमलव तीन पाँच इजकल टू, ठीक, जी, जी कितना आपको दिया है, जी दिया दो दशमलव सात बटा one plus E, E value find करनी है, तो यहाँ से पूरा सॉल्व करेंगे, जब सॉल्व करेंगे तो ई का वैल्यू आपको मिल जाएगा, ठीक, एक के आसपास आएगा, ठीक, जो आएगा ई का वैल्यू वन आएगा, ठीक, तो इसलिए ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। याद रखेंगे कि मास मास स्पेसिफिक का जो फार्मूला होता है वो gamma D by gamma W होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहे आपसे which are the soil are transported in, हवा के द्वारा कौन सी सॉइल जो मेरी ट्रांसपोर्ट होती है, तो हवा के कारण मेरा सॉइल जो ट्रांसपोर्ट होती है लोएस्ट सॉइल बोलते हैं, ठीक, सी लोएस्ट सॉइल बोलते हैं। अब फिर पूछ रहा है आपसे कि the degree of saturation of particles saturated साठ परसेंट, तो एयर कंटेंट पूछ रहा है, तो एयर कंटेंट यानी कि ए सी इक्वल टू हम जानते हैं वन माइनस एस, आपको ये वैल्यू दे दिया कितना साठ परसेंट, साठ परसेंट को तोड़ेंगे तो पॉइंट सिक्स हो जाएगा, तो वन में से पॉइंट सिक्स लगे कितना बचा पॉइंट फोर, पॉइंट फोर को जब परसेंटेज में बदलेंगे तो आ जाएगा चालीस परसेंट, यानी कि option number A, option number A जो है चालीस परसेंट है। तो वहाँ पे A C equal to one minus S जो है यही एयर कंटेंट का फार्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, पूछ रहा है which of the following statement in true, कौन सा स्टेटमेंट जो ट्रू है, ठीक। देखिए दोस्त अलग अलग पेपरों में जो आए हुए हैं वही देखिए, एक क्वेश्चन जो है कि पी एस सी जे में आया हुआ है, तो हम उसी क्वेश्चन को टारगेट कर रहे हैं जो बहुत बार आए हुए हैं। इसीलिए दोस्त अगर ऐसे वीडियो ठीक पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। चलिए बताइए इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है ट्रू है। पूछ रहा है यहाँ पे कि प्रेजेंट ऑफ ऑर्गेनिक मैटर, ठीक, इन सॉइल तो डिक्रीज द बियरिंग कैपेसिटी, बिल्कुल करेक्ट। अगर सॉइल में आपको ठीक, अगर आपके सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर अवेलेबल है, उपस्थित है, तो क्या होगा, उसकी बियरिंग कैपेसिटी क्या हो जाएगा, घटा देगा। ऑर्गेनिक मैटर, ऑर्गेनिक मैटर जैसे सपोज करिए सब्जियों का छिलका हुआ ये सब, ठीक है, ऐसे अगर सॉइल में आपके अवेलेबल है वो, तो क्या करेंगे, उसकी सामर्थ्य, सॉइल की सामर्थ्य होगा घट जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट ही है। Clay are more porous than sand, बिल्कुल करेक्ट, ठीक, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा कि मेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछा in a wet soil mass air occupy one six. ये देखिए एल एम आर सी में पूछा गया है, L M R C J में, ठीक, पूछ रहा है आपसे वेट, आपको बताना एयर ऑक्यूपाई वन सिक्स, यानी जो मेरा वॉल्यूम ऑफ एयर है वो कितना ऑक्यूपाई किया है टोटल वॉल्यूम का, वो किया वो we by six. फिर नेक्स्ट पूछा air occupy one third of the total volume, तो एयर यानी कि एयर वाटर जो मेरा है वाटर वो कितना लिया है, we by three लिया, वन थर्ड हो गया, ठीक। और आपसे पूछ रहा है क्या वाइड रेशियो निकालना है, तो वाइड रेशियो निकालने के लिए वाइड रेशियो का फार्मूला क्या होता है, volume of void by volume of solid. तो वॉल्यूम ऑफ वाइड क्या हो जाएगा, यही V A plus V W. अभी वी ए जो है one by V one by six V by six दिया था, अब वी डब्ल्यू जो है यहाँ पे वन थर्ड दिया है टोटल वॉल्यूम का। हम्म, इसको सॉल्व करते हैं, V by V by six plus V by three, इसको सॉल्व करेंगे थ्री एल सी एम हो गया, सॉरी सिक्स एल सी एम हो गया, तो यहाँ पे भी प्लस थ्री सिक्स, यहाँ पर ये हो गया मेरा two V three V by six काट देंगे, आ गया मेरा कितना we by two, यानी कि वॉल्यूम ऑफ वाइट कितना आ गया we by two आ गया। वॉल्यूम ऑफ वाइट कितना हो गया we by two. हमको उसके बाद वी एस निकालना है, तो वी एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, टोटल we equal to क्या होता है V A plus V W plus V S. ये निकल गया मेरा क्या we by two. आइए हमको निकालना है क्या, वी एस निकालना है, तो इसमें जब इसको माइनस कर देंगे V minus V by two से, ठीक, तो वी एस निकल जाएगा। सॉल्व करने पे आपको क्या आएगा, two V minus V by two ही आएगा, ठीक है, वी एस आ गया, ठीक। तो यहाँ पे वी एस भी निकल गया। जब दोनों को रखेंगे आप तो V by two volume of void भी कितना आया, ई का वैल्यू यानी कि वॉल्यूम ऑफ वाइड भी we by two आया, अब मेरा वॉल्यूम ऑफ सॉलिड भी we by two आया, दोनों कट जाएंगे, आंसर आपका आ जाएगा वन। तो इसीलिए ठीक ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, यहाँ पे वन इसी में दिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए ये क्वेश्चन जो है आरपीएससी में आया हुआ है, पूछ रहा है number of phase in soil mass, soil mass जो मेरा है कितने फेजों में डिवाइड किया गया है, कितने फेजों में, ठीक, वो जो है मेरा थ्री फेज में डिवाइड किया गया है। अरे ठीक, इधर देखिए यहाँ पे ये मेरा हो गया एयर, ये मेरा हो गया वाटर, ये हो गया मेरा सॉलिड, यही तो तीनों फेज है। ठीक, वो तो कंडीशन है टू फेज का जब फुल्ली सेचुरेटेड हो एंड ड्राई हो, तो मेरा सॉइल फेज जो है तीन फेज में डिवाइड किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हम पूछ रहा है रिलेशनशिप बिटवीन डिस्चार्ज वेलोसिटी यानी कि we and seepage velocity. तो आपको रिलेशन बताना है सीपेज वेलोसिटी में और डिस्चार्ज, डिस्चार्ज वेलोसिटी में। तो क्या होगा, डिस्चार्ज, डिस्चार्ज वेलोसिटी और सीपेज वेलोसिटी में, तो सीपेज वेलोसिटी इक्वल टू क्या होता है, वो मेरा होता है डिस्चार्ज वेलोसिटी बाई एन। तो कभी-कभी आपसे पूछता है ये बताइए जो मेरा, जो मेरा वी एस है यानी कि सीपेज वेलोसिटी है वो डिस्चार्ज वेलोसिटी से ज़्यादा होता है कि कम होता है। तो पहले यहाँ पे देखेंगे एन, एन का वैल्यू हमेशा वन से लेके ठीक यानी कि जीरो से अधिक और वन के बीच में लाई करता है। जब ये वैल्यू कम, कम रहेगी, वन से कम है, जब कम से किसी नंबर ऊपर वाले में भाग देंगे तो वैल्यू हमेशा क्या आएगी, ठीक कम ही आएगी। तो इसीलिए यहाँ पे बताना आपको, तो वी एस का वैल्यू यानी सीपेज वेलोसिटी हमेशा जो डिस्चार्ज वेलोसिटी क्या होगी, अधिक होगी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे पूछा है डेंसिटी इंडेक्स बताना आपको, डेंसिटी इंडेक्स क्या होता है। तो डेंसिटी इंडेक्स हमेशा जो है कोहेजनलेस सॉइल के लिए फाइंड किया जाता है यहाँ पे। तो आपको बताना है कि डेंसिटी इंडेक्स क्या होगा, वो फार्मूला उसका होता है I D equal to, ठीक है, मेरा क्या होता है वो होता है ई मैक्स माइनस ई बटा E max minus E minimum. तो ऑप्शन नंबर किसमें है ये, तो मेरा ऑप्शन नंबर ए में है ये, E max minus E by E max minus E minimum, option number A correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछ रहा है आपसे कि if the void ratio E ठीक दिया है तो पोरोसिटी निकालना है। तो पोरोसिटी का हम वाइड रेशियो में रिलेशन जानते हैं, ई इक्वल टू ठीक वन सॉरी सॉरी ठीक हमको क्या निकालना है, वाई एन निकालना है, तो एन इक्वल टू क्या हो जाएगा ई बटा वन प्लस ई। इसी पे जब डाटा रखेंगे कितना दिया है जीरो पॉइंट सेवन सेवन बटा one plus zero point seven seven, जब सॉल्व करेंगे इसी को तो साल करके देख लेंगे, ठीक, नियर बाय किसके आसपास जा रहा है वही करेक्ट हो जाएगा। ये जाएगा दस, ये जाएगा तिरालीस से तिरालीस दशमलव पाँच, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहे हैं आपसे कि if a soil sample है जो वाटर कंटेंट बीस परसेंट स्पेसिफिक ग्रेविटी दो दशमलव सात एंड वाइड रेशियो दिया है, तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन बताना है। तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन बताने के लिए हमें वाटर कंटेंट और जी और वाइड रेशियो में एक ही फार्मूला पता है, S into E equal to W into G. तो यहाँ से क्या निकालना, डिग्री ऑफ सेचुरेशन निकालना। वाइड रेशियो आपको दिया कितना, जीरो पॉइंट सेवन फाइव, ठीक, और वाटर कंटेंट भी आपको दिया बीस परसेंट, तोड़ देंगे परसेंट को हटा के पॉइंट टू हो जाएगा। स्पेसिफिक ग्रेविटी भी दिया दो दशमलव सात। जब इसी को रख के सारा डाटा एस का वैल्यू निकालेंगे तो एस का, एस का वैल्यू आ जाएगा आपके पास तेरह दशमलव आठ, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ये भी देखिए आरपीएससी में पूछा गया है ये क्वेश्चन, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ये क्वेश्चन पंजाब जेई में पूछा गया दो हज़ार चौदह में। पूछ रहा है the height of capillary rise maximum, किस सॉइल में कैपिलरी जो है मैक्सिमम होगा, किस सॉइल में? तो फाइन ग्रेवल में, ग्रेवल में होता है सबसे ज़्यादा, उसके बाद या सिल्ट में या कोलाइड में या वो कोलाइड में या फाइन ग्रेवल में, किस वाले में? जो सॉइल जितना महीन होगा, ठीक, फाइननेस जितना, जो सॉइल जितना फाइन होगा उसमें कैपिलरी राइज उतना ज़्यादा होगा। तो आपको बताना है कौन सा सॉइल सबसे फाइन है। ग्रेवल फाइन है? नहीं। ठीक, सैंड फाइन है? नहीं। ये दोनों तो मेरे कोर्स सॉइल में आते हैं, ठीक। उसी तरह इसमें, इसमें तो कैपिलरी होना ही नहीं है, परमेबिलिटी ज़्यादा होती है इसमें, ग्रेवल में, उसके बाद इसमें। तो उसके बाद सिल्ट है, फाइन है, ठीक, सिल्ट से भी फाइन मेरा क्या है, कोलाइड है, ठीक। अगर इसके जगह पे क्ले भी दिया जाता तो हम क्ले पे टिक लगाते हैं, ठीक। तो याद रखेंगे क्ले या कोलाइड जो मेरा ये सबसे ज़्यादा इसमें क्या होता है, कैपिलरी एक्शन होता है। चलिए दोस्त, अगर आपको सेशन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ठीक। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें, ठीक। ऐसे ऐसे वीडियो पर डे अपलोड किए जाते हैं जो अलग-अलग पेपरों में सबसे ज़्यादा बार पूछे गए हैं। चलिए दोस्तों, अपना सेशन बंद करते हैं। Thank you for watching.